आप सभी अच्छे होंगे मेरा नाम हराचिश और आप सभी लोग का मेरे यूट्यूब चैनल इस्टॉक फाइंडर में एक बार फिर से स्वागत है बात करने वाले सुजिलोन एनर्जी लिमिटेड शेयर के उपर आज इस्टॉक में हमें 0.7 पर 9% की वीक्निस देखने को मिल और अगर लास्ट वन मन्त के रिटन की बात करें तो इस्टॉक में हमें लगबग 9% से ज्यादा के नेगेटिव रिटन यहाँ पे देखने को मिले है अलाकि इस्टॉक बहुत ही जबर्दस परफॉर्मेंस इस्टॉक ने हमें एक साल में दिखाई है वन येर के रिटन की ब इस्टॉक 10 रुपए से उपर नहीं निकल पा रहा था और लगबग इस्टॉक ने 6 रुपए का लो भी बनाया था छे रुपए से 10 रुपए हुआ और अब 10 रुपए से आप देखिए 37 रुपए स्टॉक हो चुका है तो अब इस्टॉक में क्या करना चाहिए क्योंकि इनरजी की चार्ट की बात करें तो यहां से आप देख सकते हैं स्टॉक बहुत ही सिंपल है यहां पर आप देखिए जब से स्टॉक में बढ़ता हुआ देखने को मिला है स्टॉक में एक पैटन आप देख सकते हैं नीचे की साइड जो ट्रेंड लाइन है इस ट्रेंड ला यहाँ पर भी लिया और अगर आभी देखिए तो इस टॉक लगबग हमें इसी लेवल के आसपास देखने को मिलता है अगर यहाँ पर इस तरीके से यहाँ पर सपोर्ट लेता है और इस लेवल को नहीं ब्रीक करता है तो यहां से वापस से हमें एक अच्छा momentum देखने को मिल सकता है हमें काफी ऊपर आ चुका है तो यहां से इस stock में काफी ज्यादा risk भी involved हो गया है क्योंकि अगर आप यहां पर कहीं entry लेते हैं तो stock में आपको अपने stop losses हैं उसको काफी strictly follow करना चाहिए मेरे according क्योंकि यहां का stock था यहां से हमें 37 का होते होगे देखने को मिला है यहां पर थोड़ा सा भी हमें weakness देखने को मिला यहां पर fall देखने को मिला तो यहां इस stock में हमें panic selling देखने को मिल सकती है लोग यहाँ पर selling कर सकते हैं और वैसे भी यह stock जो है यह operators के द्वारा ज्यादा driven होता है तो इस तरीके से आप सुझलान energy में काम कर सकते हैं और अगर support की बात करी जाए तो यहाँ पर अगर आप यहाँ पर support है 35 रूपीज का अगर stock 35 रूपीज के level को break करता है तो यहाँ से अगर नीचे जाता है 35 के level को break कर देगा तो यहाँ से stock में काफी ज़्यादा fall देखने को मिल सकता है और यह stock में आपको काफी ज़्यादा alert रहना चाहिए क्योंकि stock already काफी ज़्यादा return दे चुका है और यह stock operators के दोरा ज़्यादा operate भी होता है तो इस तरीके से आप यहाँ पे दुझलान energy में अपने जो भी trade को plan करें काफी समझदारी और सावधानी पूरवक करें तो यहाँ से अगर इस stock में weakness की बात करें तो आप देखी यहाँ पे अगर इस stock में इस trend line का breakdown होता है तो इसके नीचे हमें weakness देखने को मिलेगी आप इस stock लगबग हमें अपना 44 rupees का high बनाया था stock ने और वहीं पे stock वहाँ से वापस से नीचे की साइड आया था profit booking देखने को मिली थी तो अभी के लिए इसमें जो important level है वो है 35 rupees के नीचे stock में weakness है और अगर trend line के जितना ही पास रहेंगे आपके stop clauses छोटे निकलेंगे इस stock इस trend line के ऊपर आता है और sustain करता है और फिर वापस निकलता है तो यहाँ से अच्छा हुआ momentum हमें देखने को मिल सकता है इस stock में यह trend line जो है मैं resistance की तरह काम करते हुए देखने को मिल रही है अगर यहां से breakout होता है तो stock में काफी अच्छा momentum हमें देखने को मिल सकता है और breakout का level कह रहने वाला है तो यहां पर अगर breakout का level की बात करी जाए तो यहां से stock अगर 39 rupees 50 पैसे को निकालता है तो यहां से हमें अच्छा level देखने को मिल सकता है अगर इस stock में 50 days exponential का level आ रहा है अभी वो क्या है 35 rupees 50 पैसे का तो इस stock में अगर 35 rupees के नीचे closing होती है तो यहां पर हमें weakness देखने को मिल सकती है तो इस तरीके साब socialon को यहां से track कर सकते हैं 50 days exponential के नीचे यहां से आपने stock loss को place कर सकते हैं और उपर की side में अगर बात करें 39 rupees 50 पैसे का level अगर stock break करता है तो इसके बाद हमारे जो यहां पर levels रहेंगे possible levels वो के आ सकते हैं तो यहां से हमारा जो first level रहेंगा वो रहने वाला है 44 rupees का लेवल अगर stock break करता है तो इसके बाद हमें और upside देखने को मिल सकती है फिर stock हमें 48-49 rupees तक की जाता हुआ देखने को मिल सकता है अगर इस stock से related आपका कोई डाउट हो तो comment करिएगा अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो लाइक करें चैनल सब्सक्राइब करें मिलता हूँ नेक्स वीडियो में थैंक यू फॉचिंग मैं वीडियो